हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस कर रहे हैं दैनिक भास्कर एंड rajasthan patrika 4 एंड 5 फरवरी। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ अंत तक। This lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। ये बात की जा रही है किसान आंदोलन को लेकर के सोशल मीडिया पर हॉलीवुड बॉलीवुड सेलेब्स आमने सामने यहाँ पर आए निकल करके। तो कुछ चेहरे यहाँ पे इंपॉर्टेंट, तो सबसे इंपॉर्टेंट चेहरा यहाँ पे ग्रेटा थनबर्ग। तो ग्रेटा थनबर्ग आपको पता होगा बहुत ही फेमस एक पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। इनका नाम नॉमिनेट किया गया था नोबेल पीस प्राइज के लिए। अब आप मुझे ये बताइए कि इनका संबंध किस देश से है, यानी किस देश की रहने वाली हैं ग्रेटा थनबर्ग। बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी बन चुकी है दुनिया के अंदर अभी ये। क्लाइमेट चेंज के जो प्रॉब्लम्स हैं उनको लेकर के इन्होंने काफ़ी अच्छे प्रयास किए हैं, एफर्ट किए हैं, लगाए हैं इन्होंने दुनिया के अंदर। तो इनका नाम बहुत ज़्यादा निकल करके सामने आया है। ये सारे जो ट्विटर पे अभी घटनाक्रम चले हैं कुछ पिछले कुछ एक दो दिन में, तो यहाँ पर और भी चेहरे हैं, देख सकते हैं आप, अक्षय कुमार ये हैं, सचिन तेंदुलकर हैं, करण जौहर हैं, और भी चेहरे हैं ये, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट हो जाती हैं ग्रेटा थनबर्ग। तो इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। अच्छा, इनके अलावा ग्रेटा थनबर्ग के जैसी ही एक और फीमेल लेडी, एक और फीमेल है, भारत के रहने वाली हैं, जो कि क्लाइमेट को लेकर बहुत अच्छे प्रयास कर रही हैं। मुझे उनका नाम बताइए और वो किस राज्य से आती हैं वो मुझे बताइए। मैं हिंट के लिए आपको बता सकता हूं कि उनका संबंध नॉर्थ ईस्ट के राज्य से है। तो आप मुझे उनका नाम कमेंट बॉक्स में बताइए और किस स्टेट से बिलोंग करती हैं वो। इन्हीं की तरह बिल्कुल काम कर रही हैं, बहुत ही यंग है, 18 साल से कम उनकी उम्र है इंडिया के अंदर। तो ये दोनों नाम बहुत ही फेमस हो चुके हैं वर्तमान समय में, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये बात की जा रही है ईवीएम पर शक है, महाराष्ट्र में मतपत्र की वापसी की कवायद बताई जा रही है यहाँ पे महाराष्ट्र में इलेक्शन को लेकर के। तो ये इनका कुछ संदेह है, कुछ शक है ईवीएम को लेकर के। तो देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे। तो ईवीएम, इसका फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ये आपको पता होना चाहिए, इसका फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि इसका जो मैन्युफैक्चरिंग है वो कौन सी कंपनी करती है इंडिया के अंदर, इंडिया में बनती है ईवीएम, और वो कौन सी कंपनी है जो कि इसको बनाती है इंडिया के अंदर, ये मुझे बताइए आप। सबसे पहली बार ईवीएम का जो प्रयोग हुआ था, यूज हुआ था, वो हुआ था केरला के जनरल इलेक्शन में उन्नीस सौ बयासी में हुआ था। मतलब कि भारत के अंदर ईवीएम का सबसे पहले प्रयोग हुआ था केरला में उन्नीस सौ बयासी के वर्ष में। EVMs have been used in the all general election state assembly. तो आप ये कह सकते हैं कि भारत के अंदर मतलब स्टेट के जो इलेक्शन है, असेंबली के इलेक्शन है और सेंट्रल लेवल पर जो भी इलेक्शन है, उन सभी में 2014 से ईवीएम का प्रयोग होना शुरू कर दिया गया। यानी कि ईवीएम सभी जगह प्रयोग होने लग गया था 2014 से, चाहे वो स्टेट असेंबली हो या सेंट्रल गवर्नमेंट के जो इलेक्शंस होते हैं, आ, मतलब कि जो राज सांसद के चुनाव जो होते हैं, तो वहाँ पर ईवीएम का प्रयोग स्टार्ट हो गया 2014 से।
मुझे ये बताइए Rajasthan के कौन से विधानसभा इलेक्शन से ईवीएम का प्रयोग स्टार्ट हुआ, ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मतलब किस वर्ष वो इलेक्शन हुए थे तब से ईवीएम का प्रयोग Rajasthan के अंदर स्टार्ट हुआ था, ये मुझे बताइए। अब यहाँ पे एक और चीज़ आती है, ये है VVPAT, voter verifiable paper audit trail. इसका प्रयोग अब वर्तमान में किया जा रहा है। इसमें एक पर्ची बाहर निकल कर आती है और बताती है कि आपने किसको वोट डाला है, लेकिन ये पर्ची आपको मिलती नहीं है। वहीं पर जो आप बूथ पे जाते हैं वोट डालने के लिए, इसको वहाँ पे ट्रैश बॉक्स में डाल दिया जाता है, केवल आपको दिखाया जाता है कि आपने किसको वोट दिया है। तो ये है voter verifiable paper audit trail. इसका फुल फॉर्म आपको जरूर पूछा पता होना चाहिए, पूछा गया है इसका फुल फॉर्म कि फुल इसका पूरा नाम क्या है, तो ये आपको याद होना चाहिए। और जो भी मैंने आपसे प्रश्न पूछे हैं उनके उत्तर आप जरूर दीजिए मुझे, और आप सभी लोग पार्टिसिपेट कीजिए जो भी व्यूअर्स हैं। अच्छा लगता है कि आप कमेंट करते हैं, आप क्वेश्चंस के जवाब देते हैं, सवाल पूछते हैं, तो इससे टू वे कम्युनिकेशन होता है। मुझे अच्छा लगता है कि मतलब आप लोग सुनने के साथ साथ पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं चीज़ों के अंदर, तो इससे चीज़ें और अच्छी बेहतर होती है। फिर ये बात की जा रही है पश्चिमी जर्मनी की। भारी बारिश बताई गई है पश्चिमी जर्मनी में, और एक नदी का नाम निकल करके आता है यहाँ पे, राइन नदी। तो राइन नदी बहुत ही इंपॉर्टेंट नदी है, जर्मनी के अंदर बहती है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। राइन नदी आपसे पूछा जा सकता है इसका संबंध किस देश से है, तो इसका संबंध है जर्मनी देश से। अच्छा, एक जंगल और आते हैं ब्लैक फॉरेस्ट। ब्लैक फॉरेस्ट का संबंध भी जर्मनी देश से है। ये आपको मैं बताऊं एक इंटरेस्टिंग चीज़ कि आपने कभी केक यदि खाया हो तो केक भी बर्थडे वगैरह पर जो मंगाते हैं वहाँ पर एक ब्लैक फॉरेस्ट के नाम से केक भी आता है, तो आप याद रखिएगा ब्लैक फॉरेस्ट का संबंध जर्मनी देश से है और राइन नदी भी जर्मनी देश से संबंधित है। इंपॉर्टेंट रिवर है यूरोप के अंदर राइन नदी। ये बात की जा रही है, एयर शो हुआ है, ये एयर इंडिया शो हुआ है यहाँ पे, तो ये हुआ है येलाहंका एयरबेस कर्नाटक के अंदर है, नाम याद रखिएगा, येलाहंका एयरबेस कर्नाटक के अंदर है। तेरहवां एयर इंडिया शो का आयोजन हुआ है यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप विमान इस प्रकार से अपना प्रदर्शन करते हुए, और ये है राजनाथ सिंह जी। तो इम्पोर्टेंट हो जाती है इस प्रकार की न्यूज़ कि ये कहाँ पर हुआ है, तो ये कर्नाटक में हुआ है, बेंगलुरु के अंदर, तो ये इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए आपको। भारत अमेरिका सैन्य अभ्यास ये है, तो कहाँ होने वाला है? एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि Rajasthan में होने वाला है। अब मुझे आप ये बताइए कि अभी कुछ दिन पहले ही Rajasthan में एक इंपॉर्टेंट युद्धाभ्यास होकर चुका है, उस युद्धाभ्यास का नाम मुझे बताइए। मैं आपको बता दूं कि वो जैसलमेर में हुआ है और एक विदेशी देश के साथ हुआ है, तो उसका नाम बताइए, किस देश के साथ हुआ था, मतलब युद्ध अभ्यास जो हुआ है उसका नाम बताइए और किस देश के साथ और भारत की कौन सी सेना उसमें शामिल थी वो मुझे बताइए। तो ये बात की जा रही है भारत और अमेरिका के बीच सैनिक अभ्यास होगा आठ फरवरी से, ये Rajasthan में होने वाला है। महाजन फील्ड रेंज, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा गया कई बार।
महाजन फील्ड रेंज Rajasthan के किस जिले में है महाजन फील्ड रेंज, ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। प्रश्न पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है ये कि कहाँ पर स्थित है महाजन फील्ड रेंज। तो जब इससे संबंधित न्यूज़ आएगी, आठ फरवरी से स्टार्ट होगा ये, तो इसके बारे में और भी चर्चा करेंगे अपन, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आपको इतना पता होना चाहिए। ये बात की जा रही है उर्स, जो कि प्रतिवर्ष ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब की दरगाह जो है वहाँ पर ये लगता है, प्रतिवर्ष लगता है ये उर्स। तो इस उर्स के बारे में ये पता होना चाहिए आपको कि ये अभी आठ सौ नौवां उर्स लगने वाला है, अजमेर के अंदर लगेगा। तो ये रजब का एक महीना होता है, मुस्लिम जो समुदाय है वहाँ पे रजब का महीना होता है, उसके अंदर ये उर्स लगता है। तो इस बार आठ सौ नौवां उर्स लगेगा, ये आपको पता होना चाहिए। और रजब के महीने में लगता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अजमेर के अंदर स्थित है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब की जो दरगाह है। और मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए जरा कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब, इनके गुरु का नाम मुझे आप बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। इंपॉर्टेंट हो जाता है Rajasthan के संबंध में ये। ये बात की जा रही है कुवैत। कुवैत में एक इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया गया है। साठ वर्ष से अधिक आयु के जो लोग हैं, प्रवासी जो जो लोग हैं, उनको वहाँ से निकाला जाएगा अभी। यानी कि आप समझ सकते हैं जो इकसठ वर्ष का काम करने वाला व्यक्ति है उसको कुवैत के कुवैत देश अपने यहाँ से बाहर निकाल देगा, जिस देश का वो रहने वाला है वहाँ पे उसे भेज देगा। ये आप देख सकते हैं डूंगरपुर की बात की जा रही है Rajasthan में, और भी कई एरियाज हैं भारत के, जैसे केरला, साउथ इंडिया के कई देश हैं, साउथ इंडिया के कई सारे राज्य हैं, और भी कई सारे राज्य हैं जहाँ से कि लोग प्रतिवर्ष यहाँ पे, प्रतिवर्ष क्या मतलब काम करने के लिए जाते हैं कुवैत के अंदर। अच्छा एक देश है, आपको पता है पूरा का पूरा जो एनर्जी है डिपेंडेंट है वहाँ पे, हम अपना पूरा जो इंपोर्ट करते हैं क्रूड क्रूड ऑयल इन देशों से इंपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये एक इन्होंने इस बार डिसीजन लिया है कि साठ वर्ष से अधिक के आयु के लोग जो हैं उनको वहाँ पे अभी काम करने नहीं दिया जाएगा। तो इसका ये इम्पैक्ट बहुत ज़बरदस्त पड़ेगा भारत के ऊपर के ऊपर। कारण कि सबसे ज़्यादा रेमिटेंस जो आता है भारत को वो इन्हीं जो ये खाड़ी देश है यहाँ से निकल करके आता है। मतलब यहाँ पे लोग पैसा कमाते हैं और अपने घर को भेजते हैं, उसको हम बोलते हैं रेमिटेंस। और भारत दुनिया के अंदर नंबर वन पोजीशन पर रहता है रेमिटेंस को लेकर के, तो इस पर एक प्रभाव पड़ेगा। प्लस जब ये जो साठ वर्ष से अधिक के लोग हैं कुवैत से भारत में आएंगे तो आप समझिए ये कंपटीशन क्रिएट भी करेंगे यहाँ पे, क्योंकि मान लीजिए कि हज़ार लोग जो कुवैत में काम कर रहे थे अब वो काम करने आएंगे इंडिया में, इनको भी काम चाहिएगा। तो भारत के ऑलरेडी जो लोग हैं उनके पास अभी अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पे ये टकराव देखने को मिलता है। दूसरी चीज़ ये हो जाती है कि अभी तक ये हज़ार लोग जो हैं कुवैत के अंदर पैसा अर्न कर रहे थे, पैसा कमा कर भारत को भेज रहे थे, तो भारत के लिए असेट्स थे ये लोग, यानी कि संपत्ति क्रिएट कर रहे थे भारत के लिए। अब ये लोग जब यहाँ से भारत आ जाएंगे, इनके पास रोजगार नहीं होगा, अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएगा, तो ये एक प्रकार से लाइबिलिटी के तौर पर हो जाएंगे भारत के लिए। तो ये भी एक समस्या है। तो ये कई प्रकार की ऐसी समस्याएं देखने को आएंगी।
तो ये आगे मतलब देखा जाएगा किस प्रकार से डील की जाती हैं चीज़ें। तो आप समझ सकते हैं कि ये बहुत सारी चीज़ें इंटरडिपेंडेंट रहती हैं, एक डिसीजन से किस किस प्रकार से चीज़ें, आप समझ सकते हैं कि उनकी जो फैमिली है उनके ऊपर कितना इम्पैक्ट पड़ेगा इस चीज़ का, कि अभी तक वो अर्न करके भेज रहे थे अपनी फैमिली को तो अच्छे से उनका लालन पालन हो रहा था, लेकिन अभी ये चीज़ जब बंद हो जाएंगी तो इसका क्या इम्पैक्ट देखने को मिलता है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि आपस में एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं। ये आप देख सकते हैं कुवैत देश है, यहाँ पे इसका कंट्री कैपिटल जो है इसका कुवैत सिटी है, ये याद रखिएगा आप। पर्शियन गल्फ आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये बहरीन है, इधर सऊदी अरेबिया है, यूएई देख सकते हैं, कतर देख सकते हैं, ये देश है, ओमान है यहाँ पे ये देश, और ये पर्शियन गल्फ है, यहाँ पे हारमुज स्ट्रेट आती है, ये गल्फ ऑफ ओमान है। तो हारमुज स्ट्रेट इन दोनों को जोड़ने का काम करती है, ये जो समुद्री एरिया है दोनों, इनको जोड़ने का काम करती है। ये है हारमुज स्ट्रेट, यहाँ पे है ईरान और ये है हमारा भारत। ये आप देख सकते हैं उदयपुर वाला एरिया भी यहाँ पे दिखाया है मैप में, जोधपुर भी दिखाया है। तो यहाँ से भारत से लोग काम करने के लिए जाते हैं कुवैत। तो उस केस में अभी ये डिसीजन लिया गया है कि साठ वर्ष से जो अधिक के लोग हैं उनको वहाँ पे अभी काम करने नहीं दिया जाएगा। तो ये मैप का भी आइडिया आपको होना चाहिए किस प्रकार से इसकी लोकेशन है। ये बात की जा रही है दुश्मनों पर हमले के लिए तेजस के बाद अब कैट्स ड्रोन सिस्टम आने वाला है, कैट्स ड्रोन सिस्टम। तो देखते हैं इसमें क्या है। तो यहाँ पे बताया गया है कि युद्धक विमानन क्षेत्र में तेजस से तहलका मचाने वाला हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड अब कैट्स ड्रोन लेकर के आ रहा है। ऐसा सिस्टम है जिसमें युद्धक विमानों से एक साथ बीस हमलावर ड्रोन निकलेंगे और दुश्मन साफ हो जाएगा। यानी कि इस प्रकार का ये सिस्टम ड्रोन का डेवलप किया जा रहा है, किसके द्वारा? एच ए एल के द्वारा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। आपको पता होगा एक बहुत बड़ी डील अभी हुई है भारत के अंदर, अड़तालीस हज़ार करोड़ की डील हुई है विमान को लेकर के वायुसेना के बीच में और एच ए एल के बीच में। तो ये डील हुई है तेजस को लेकर के। तेजस जो विमान है ये बनाया है एच ए एल के द्वारा, तो इंपॉर्टेंट डील है ये भारत के अंदर, इसके बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए। तो इसकी काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं चल रही हैं, तेजस विमान जो डेवलप किया है, तो ये भी आपको आइडिया होना चाहिए कि कहाँ पर स्थित है, बेंगलोर के अंदर स्थित है एच ए एल, क्योंकि इससे संबंधित न्यूज़ पूछी जाते हैं, प्रश्न पूछे जाते हैं यहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर। ये बात की जा रही है म्यांमार की। म्यांमार में आपको पता है तख्ता पलट कर दिया वहाँ की आर्मी ने, और ये है पिक्चर आंग सान सू की। तो म्यांमार के अंदर काफ़ी समय से, अच्छा आपको मैंने पूछा भी था क्वेश्चन कि इनको नोबेल पुरस्कार कब मिला था, तो आपने बताया था नाइनटीन नाइन्टी वन में मिला था, ये बात बिल्कुल सही है। तो इनके जो प्रयास थे म्यांमार के अंदर लोकतंत्र को स्थापित करने की बात इनके द्वारा की गई, इनके द्वारा प्रयास किए गए, लेकिन ये चाह भी रही थी कि म्यांमार के अंदर लोकतंत्र स्थापित हो जाए, पर ऐसा जब वहाँ के जो मिलिट्री के हेड हैं उनको लगा कि उनके हाथ से कहीं सत्ता निकल ना जाए, तो वहां पर उन्होंने कूप कर दिया, यानी कि तख्ता पलट कर दिया। इन सबसे पावर आ, मतलब इन सबको हटा करके वहां पे राष्ट्रपति शासन पूरे एक साल के लिए लगा दिया गया। तो मतलब बहुत ही बुरे हालात वहां पर क्रिएट हो गए म्यांमार के अंदर, आपको पता है। म्यांमार से संबंधित कुछ और घटना भी है, मैं आपको बताऊं। रोहिंग्या का इशू, रोहिंग्या के जो रोहिंग्या लोग हैं, मुसलमान एक लोग हैं रोहिंग्या वहाँ पे, ये वहाँ पे अल्पसंख्यक हैं रोहिंग्या लोग, तो इनके ऊपर भी बड़ा अत्याचार किया गया जो म्यांमार के लोग हैं उनके द्वारा, वहाँ की आर्मी के द्वारा। तो ये आपको पता है बहुत बड़ी संख्या में निकल करके दूसरे देश में गए, भारत आए, बांग्लादेश आए और कई सारे देशों में ये लोग गए। तो काफ़ी ज़्यादा ह्यूमन राइट्स को लेकर भी चर्चाएं रही थी। एक रिवर का नाम आता है नाफ रिवर, नाफ रिवर का जिक्र आता है, म्यांमार के अंदर बहती है नाफ रिवर। यहाँ पे क्या हुआ था कि जब इनके ऊपर अत्याचार हो रहे थे रोहिंग्यास के ऊपर, तो बहुत सारे लोग इस नदी में बिना कुछ सोचे समझे उतर गए अपनी जान बचाने के लिए और उनकी मौत भी हो गई इस नदी में जाने के कारण। तो ये नदी भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रही थी, तो पता होना चाहिए कि नाफ रिवर म्यांमार देश के अंदर है। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट है एमजीसी, मेकांग गंगा कॉरपोरेशन है, तो ये भी इम्पॉर्टेंट एक बॉडी है। इसके सदस्य छह देश हैं, India, Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia and Vietnam. तो मेकांग गंगा कॉरपोरेशन जो है ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट एक बॉडी है, एक एक संस्था है ये। तो यहाँ पे दो नदियां निकल करके आती हैं, मेकांग नदी और गंगा नदी। तो गंगा नदी का संबंध इंडिया से है और मेकांग जो नदी है ये बहती है म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया और वियतनाम के अंदर। इसके अलावा चाइना भी है, लेकिन चाइना इस एमजीसी में शामिल नहीं है। तो छह देश हैं एमजीसी में शामिल। और जो मेकांग रिवर है इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए कहाँ कहाँ पे बहती है, तो मैं आपको बता चुका हूँ ये पांच देश हैं जहाँ पर कि मेकांग रिवर बहती है और गंगा रिवर जो है वो इंडिया के अंदर बहती है। तो ये एक कॉपरेशन बनाया गया था, मतलब इनके द्वारा, इन देशों के द्वारा मिलकर के, ये भी आपको आइडिया होना चाहिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो कि मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किए हैं, क्योंकि जब किसी देश के बारे में इस प्रकार से चर्चाएं चलती हैं तो इनके बारे में भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है ज्योग्राफी से लेकर के, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ये बात की जा रही है space X mission. Space X mission आपको पता होगा किसका है, मैं आपको कई बार बता चुका हूं स्पेस एक्स कंपनी के मालिक कौन हैं, तो उनका मुझे नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो यहाँ पर रॉकेट में आग लग गई है, ये बात की जा रही है वॉशिंगटन यूएसए की। स्पेस एक्स का एक रॉकेट है स्टारशिप, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि स्टारशिप किसका रॉकेट है, यह है स्पेस एक्स का रॉकेट है। तो आप मेरे को नाम तो बता ही दीजिए इनके ओनर का, बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी है, काफ़ी चर्चा में भी रहे पिछले कुछ दिनों में ये। तो यहाँ पर इसमें आग लग गई है स्पेस एक्स के स्टारशिप रॉकेट में, तो ये न्यूज़ यहाँ पर कवर की गई है, यूएसए की न्यूज़ है यहाँ पर ये, तो ये आपको पता होना चाहिए।
ये बात की जा रही है ईस्ट कंटेनर टर्मिनल प्रोजेक्ट, इसको रद्द कर दिया गया है, कैंसिल कर दिया गया है। ये कहाँ पर स्थित है सबसे पहले समझिए। भारत व जापान के लिए कोलंबो पोर्ट पर ईस्ट कंटेनर टर्मिनल विकसित करने के लिए 2019 में पिछले शासन द्वारा हस्ताक्षरित किए एक समझौते को रद्द कर दिया गया है। भारत और जापान के लिए कोलंबो पोर्ट, कोलंबो कहाँ पर स्थित है? ये है श्रीलंका के अंदर स्थित है कोलंबो पोर्ट। वहाँ पर ईस्ट कंटेनर टर्मिनल डेवलप किया जा रहा था। 2019 में हस्ताक्षर हो गए थे, समझौता हो गया था, लेकिन जब नई नई सरकारें चुन करके आती हैं तो इस प्रकार की चीज़ें कैंसिल होती रहती हैं। तो ये यहाँ पर श्रीलंका ने अभी कैंसिल कर दिया है, इसको रद्द कर दिया है। ये जो प्रोजेक्ट था तो इसके बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए। पूछा जा सकता है Colombo port sorry east container terminal का संबंध कहाँ से है, किस मतलब किन दो देशों के बीच डेवलप किया जा रहा था, तो इस प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं आपसे। ये बात की जा रही है 600 वर्ष पुराने गढ़सीसर, यहाँ पर ये गढ़सीसर जो लेक है ये है जैसलमेर के अंदर, ये आपको पता होना चाहिए, प्रश्न पूछा गया इसके संबंध में। तो इसके अंदर ये कुछ इस, इस, इस प्रकार के स्ट्रक्चर बने हुए हैं, काफ़ी ओल्ड बता रहे हैं, 600 वर्ष पुराने हैं यहाँ पे ये। तो आपको पता होना चाहिए गढ़सीसर लेक के बारे में कि कहाँ पर स्थित है, तो ये जैसलमेर के अंदर स्थित है गढ़सीसर लेक, तो इम्पोर्टेंट है ये लेक Rajasthan में। ये बात की जा रही है मून मंगल मिशन की। यहाँ पे नासा ने I A S S I S S में सॉरी पुरानी बैटरी हटा करके लिथियम आयन आयन बैटरी को लगा दिया है। लिथियम आयन बैटरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, आज के समय में इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। हमारे मोबाइल फ़ोन्स के अंदर यही बैटरी का इस्तेमाल हो रहा है। तो जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन, इसको बोला गया I S S short form में। यहाँ पर तेरह अंतरिक्ष यात्रियों की चौदह स्पेस वॉक के बाद यहाँ पर ये चेंज किया गया है बैटरी को। तो यहाँ पर निकल हाइड्रोजन की बैटरी लगी हुई थी पहले, इसको चेंज कर दिया गया है लिथियम आयन की बैटरी से, क्योंकि ज़्यादा पावरफुल है, एफिशिएंट है, तो इसको यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। लिथियम आयन बैटरी आज के समय में बहुत बड़ी डिमांड हो चुकी है, तो ये आपको इसका आइडिया होना चाहिए कि इस प्रकार की चीज़ें चल रही हैं। ये बात की जा रही है सेंट्रल विस्टल सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट, तो हरदीप सिंह पुरी साहब जो केंद्रीय मंत्री हैं, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। यहाँ पे पता होना चाहिए नया संसद भवन है ये सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट, तो इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है भारत के अंदर, ये आपको आइडिया होना चाहिए। मैं इसके बारे में पहले भी चर्चाएं कर चुका हूँ। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट क्या है, कैसे है, कहाँ से लिया गया है, कौन डेवलप कर रहा है इसको। ये है प्रवीण सिन्हा साहब, सीबीआई के इंटीरियम डायरेक्टर बना दिए गए हैं ये ये इनकी पिक्चर है, देख सकते हैं आप। तो इम्पोर्टेंट बॉडी है सीबीआई भारत के अंदर एक, जो कि जितने भी जो घूसखोरी के जो काम होते हैं भारत के अंदर और कई सारी ऐसी गलत जो एक्टिविटीज़ होती है उनके लिए एक सुप्रीम बॉडी है यहाँ पे ये सीबीआई। तो इसके जो इंटीरियम निदेशक हैं प्रवीण सिन्हा साहब को बना दिया गया है, ये आपको आइडिया होना चाहिए। ये बड़ी ही अच्छी खबर है Rajasthan में जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में लगे हुए लोग, ऐसा यानी कि सब इंस्पेक्टर के 859 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञप्ति निकाल दी गई है। ऑनलाइन आवेदन 9 तारीख यानी कि 9 फरवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। परीक्षा शुल्क आप देख ही सकते हैं, ये है साढ़े तीन सौ रुपये सामान्य वर्ग के लिए। फिर अलग अलग कैटेगरीज कैटेगरीज के हिसाब से यहाँ पे दिया गया है। तो 2016 के बाद अभी ये निकाली गई है भर्तियाँ, काफ़ी साल लग गए इनको, चार साल लग गए आप समझिए। तो अच्छी भर्तियाँ हैं, तो आप जो भी इसके संबंध में इच्छुक हैं, जो डालना चाहते हैं फॉर्म यहाँ पे, तो वो इसमें अप्लाई ज़रूर करें। एक बहुत ही शानदार वैकेंसी है Rajasthan के अंदर। ये बात की जा रही है एलडीसी भर्ती की। तो एलडीसी भर्ती 2018 में की गई थी, इसके लिए एग्जाम कंडक्ट हुआ था, तो उसमें 603 पदों में और अभी बढ़ोतरी कर दी गई है। तो जो भी चयनित हैं उनकी नियुक्ति का भी रास्ता साफ हो गया है। तो जितने भी पद थे उनमें 603 और इंक्रीज कर दिए गए हैं। तो ये अच्छी खबर है उन लोगों के लिए जो इसमें कि वेटिंग में डले हुए थे, कहीं ना कहीं लोग जो वेटिंग में थे, तो उनको अभी नियुक्ति का उनका रास्ता साफ हो गया है। तो उनको बहुत बहुत मुबारक, जो भी अगर हमारे व्यूअर्स व्यूअर्स में से कोई भी है इसमें शामिल, तो उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है ये। तो मुझे आशा है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो यदि अच्छा लगा है तो ज़्यादा से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मुझे अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में या ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।